आप सभी का स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel college update by Ajit Buxar के इस यूट्यूब चैनल में। तो आज इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा का समेस्टर वन और समेस्टर टू यानी पीजी का बात कर रहे हैं, सत्र 2019 से 2021 और सत्र 2018 से 2020। समेस्टर वन और समेस्टर टू का जैसे ही रिजल्ट जारी हुआ था, बहुत से छात्रों का हमारे पास मैसेज और कॉल आ रहा था, पूछ रहे थे कि सर समेस्टर वन का रिजल्ट आने के बाद समेस्टर टू में एडमिशन कब होगा, समेस्टर टू का रिजल्ट आने के बाद समेस्टर थर्ड में नामांकन कब होगा। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से एक कॉलेज का नोटिस आ गया है, उस नोटिस से आपको बताएंगे कि आपका एडमिशन कब से स्टार्ट है सेकेंड सेमेस्टर के लिए और थर्ड सेमेस्टर के लिए आपका नामांकन कब होगा। इस वीडियो को अंत तक देखिए। जो छात्र चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। चलिए नोटिस को हम पढ़कर बताते हैं।
तो देख रहे हैं ये है एसबी कॉलेज आरा। ये विश्वविद्यालय आरा का सरकारी कॉलेज है और आपको ये पता होना चाहिए कि विश्वविद्यालय आरा के सरकारी कॉलेज में ही पीजी का एडमिशन और पीजी का पढ़ाई होता है। तो चलिए एसबी कॉलेज आरा का जो नोटिस आया है ये तेईस तीन को आप यहाँ पे देख रहे हैं कि तेईस तीन इक्कीस को ये नोटिस आया है कि सूचना आया है कि सेमेस्टर टू और सेमेस्टर थ्री अठारह से बीस और उन्नीस से इक्कीस का जो पीजी का नामांकन है आपका ऑनलाइन नामांकन होगा। और ये जो डेट दिया गया है कि तेईस तीन से लेकर इकतीस तीन तक दिया जाएगा, क्योंकि ये स्नातक part 1 और टू थ्री का नामांकन नहीं है। इसका जो नामांकन होता है लगभग चार से पाँच दिन का समय दिया जाता है। लेकिन कुछ कॉलेज जो है सरकारी कॉलेज हैं उसका नोटिस नहीं आया है, तो उसका नोटिस धीरे धीरे जैसे एक कॉलेज निकाल दिया तो आपका धीरे धीरे सभी कॉलेजों में नोटिस आने लगेगा। एमबी कॉलेज हुआ, महाराजा कॉलेज हुआ, जैन कॉलेज हुआ और बाकी कॉलेज जो है धीरे धीरे कॉलेज का नोटिस आएगा। आपको हम Telegram group के माध्यम से बता देंगे। टेलीग्राम का जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप Telegram group से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि पीजी का जो नोटिस होता है छोटा छोटा हर कॉलेज का आता रहता है, तो Telegram group पर हम लोग डाल देते हैं। हालांकि पीजी का जो एडमिशन के बहुत से छात्र पूछ रहे थे कि पीजी का न्यू एडमिशन कब होगा, 2000 यहाँ पे देख रहे हैं कि 20 से 2020 से 2022 का नामांकन कब होगा, तो ये नामांकन आपका पार्ट थ्री का रिजल्ट आने के बाद ही होगा, क्योंकि पार्ट थ्री का रिजल्ट अभी आने वाला है। जैसे ही 10 या 15 दिनों में आ जाएगा तो आपका पार्ट थ्री का रिजल्ट जैसे ही आएगा आपका पीजी का नामांकन सत्र चालू हो जाएगा। ये था एसबी कॉलेज का नोटिस और बाकी कॉलेज का नोटिस आएगा आपको वीडियो बनाकर हम बता देंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।